हलो फ्रेंड स्मार्ट निटिंग चैनल में आप सब का बहुत बहुत स्वागत है प्लीज मेरे चैनल को सबस्काइब जूरूर कीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि मेरी आने वाली जो वीडियो है वो आपको सबसे पहले पहुंच सके तो आईए आज हम अधाइन बनाते हैं जे six के multiple में design बनेगा आप six के multiple में फन्दे डाल लिजिए और प्लास टू कर लिजिए तो आपके project पे जे design सेट बैठेगा तो चलिए आज मैं आपके लिए ये design बना कर दखाती हूं आपको ये देखिए ये पहला फंदा हमने सीधा लेना है ये पहला फंदा हमने सीधा लिया फिर दो का हमने एक बनाना है दो का ऐसे एक बनाना है सीधे बनाने है दो दो का एक बनाया धागे को आगे करना है फिर एक पे हमने ये जाली डालनी है एक सीधा बनाना है धागे को आगे करके फिर से धागे को आगे करना है ये एक जो फंदा है इसको हमने सीधा करना है ऐसे और दो का हमने ये पीशे से हमने लगा करके दो का धागे को आगे करके दो का हमने एक बनाना है और फिर से धागे को आगे करना है और एक फंदा हमारा उल्टा जाएगा, फिर से धागा पीछे किया, दो का एक बनाना है, आगे से पीछे की तरफ दो का एक, जैसे हम सीधी बनाई करते हैं, बैसे ही दो का एक बनेगा यहां पर, और धागे को आगे करके, एक फंदा सीधा बनेगा, धागे को आगे करके, यह पहले वारा जो फर् दो का एक बना लेना है फिर से धाग्गे को आगे करके एक फंदा उर्टा बनाया धाग्गा पीशे किया दो का फिर से एक किया धाग्गा आगे किया एक पे जाली डालनी है एक फंदा मतलब कि सीधा बनाना है और फिर से धाग्गे को आगे करना है इस फंदे को सीधा करके ऐ से और BEAKS वाली साइड से जे दो स्टीचे का एक स्टीच बनाना है से दो का हमने एक बनाना है ऐसे फिर से धाग्गा आगे करना है एक फंदा उलटा बनेगा धाग्गा पीशे किया ये दो जो फंदे है या हमारे सीधे बनेंगे दागे को आगे करना है एक फंदा फिर से सीधा बनेगा दागे को आगे ही रहने दिना है फिर से दागा आगे किया एक फंदा सीधा करके यह साथ वाला फंदा ले करके हमने दो का एक बना लेना है दागे को फिर से आगे करना है और उल्टा बना लेना है एक फंदा दागे को फिर से पीछे करके ये दो का एक दागा आगे किया ये एक फंदा सीधा बनाया फिर से दागा आगे किया और इस फंदे को सीधा करके साथ में ये बाला फंदा लेकरके दो का एक कर लेना है और ये last बाला जो फंदा है हमारा वो उल्टा जाएगा देखिए second row हमारी second row में हमने wrong side है ये 5 फंदे हमारे उल्टे आएंगे 1, 2, 3, 4, और ये 5 5 फंदे उल्टे आएंगे धाग़ा पीशे करके ये जो बीच बाला फंदा है इस बाली side से right बाली side से हमारा जो उल्टा बना था फंदा इस wrong बाली side से हमारा सीधा बनेगा एक सीधा बना लिया और धाग़ा आगे करके 5 फंदे हमने 5 स्टिचे जो हैं वो हमने उल्टे बनाने हैं फाइव स्टिच उल्टे और धागा पीशे किया वन जो स्टिच है हमारा वो हमारा सीधा बनेगा और फिर से बूल को आगे करना है फाइव स्टिच जो हैं वो हमारे उल्टे बनेगे एक दो तीन चार और ये पाँच जो फाइब स्टिचिज हमारे हैं वो उल्टे बनेंगे और ये एक स्टिच है जो वो सीधा बनेंगा फिर से फाइब स्टिचिज जो हैं उल्टे बनेंगे जे पीच बाला जो एक स्टिच है वो सीधा बनेंगा फिर से five stitches जो हैं वो उल्टे बनेंगे यह हमारी wrong side है और second row है हमारी एक फंदा इसमें बीच में सीधा आएगा और बाकी पांच फंदे हमारे उल्टे आएगे अब आजाए थर्ड रो पे थर्ड रो में हमने क्या करना है जे एक फंदा हमारा उल्टा जाएगा और बूल को पीशे करना है जे five जो हमारे stitches है वो सीधे बनेंगे one, two, three, four, five five बूल को आगे करना है one जो stitch हमारा वो उल्टा बनेगा और five stitches हमारे सीधे बनेंगे one, two, three, four, five और एक stitch हमारा जो है वो उल्टा बनेगा फिर से five stitches जो है वो सीधे बनेगे one, two, three, four, five बूल को आगे करना है और एक stitch हमें उल्टा बना लेना है बूल को पीशे करना है और five stitches हमें सीधे बना लेने है one, two, three, four, five बूल को आगे किया एक stitch हमारा उल्टा गया और बूल को पीशे करना है one, two, three, four, five और यह जो last बाला हमारा stitch है वो हमने उल्टा बनाना है अब आजए यह fourth row पे fourth row में जो जैसा दिख रहा है वैसा ही फंदा हम बनाएंगे जे five stitch हमारे उल्टे जाएंगे और एक stitch हमारा सीधा जाएगा यह देखिए जह सीधा दिख रहा है यह सीधा जाएगा और five stitch हमें उल्टे बनाने है one, two, three, four, five और एक stitch हमारा उल्टा बनेगा five stitch फिर से उल्टे बनेगे और एक stitch हमारा सीधा बनेगा five stitch फिर से उल्टे बनेगे और एक stitch हमारा सीधा बनेगा जे रोंग साइड है fourth row है हमारी देखिए friends यह हमारा design complete हो चुका है अब दूसरी बार जब हमने design बनाना है जे बीच जो जे बीच बाला जो फंदा है वह हमने ओल्टा बनाना है जे जो बीच बाला फंदा है जे ओल्टा बनेगा और इन five stitches पे हमारा design बनेगा वो कैसे बनाना है देखिए फिर से design स्टार्ट हो रहा है यहां से एक दो और यह तीन फंदे हमारे यहां पे सीधे आएंगे देखिए सोरी तीन फंदे सीधे नहीं आएंगे यहाँ पर क्या करना है हमने एक फंदा जो सीधा बना करके इस फंदे को हमने सीधा कर लेना ऐसे ऐसे धागे को हमने आगे करना है और इन दो का एक बना लेना है यहां से डिजाइन हमारा दूसरी बार स्टार्ट हो रहा है और बूल को हम फिर से आगे लाएंगे और एक फंदा उल्टा बनाएंगे उल्टा बन गया एक फंदा यहां से डिजाइन स्टार्ट फिर से बैसा ही होगा जैसे हमने नीचे बनाया था एक फंदा उल्टा आगया अब यहां से दो फंदे हमने बनाए एक बना लिया दो का फिर से धागा आगे करना है एक पे जाली फिर से धागे को आगे किया और यह दो फंदे फिर से सीधे बना लिये फिर से दागा आगे किया यह एक जो स्टिच है हमारा वो सीधा उल्टा आएगा यह राइट साइड है हमारी और यह दो का हमने यहां पर एक बनाना है यह देखिए दो का हमने एक बना लिया देखिए फ्रेंट्स यह एक पंदा हमारा यहां पर उल्टा बन गया और दो पर डिजाइन अब जहां पर हमने दो का एक बनाना है यह देखिए दो का एक बना लिया और धागे को आगे करके यह जो हमारा उल्टा फंदा आ रहा था इसे हमने अब सीधा बनाना है अगली बार में यह देखिए एक सीधा बनाया उस पे हमने जाली डाल ली और धागे को आगे करना है यह दो का हमने फिर से एक बना लेना है फिर से धागा आगे किया ये हमारा फंदा उल्टा आएगा ये दो का एक किया और धागा आगे करके ये एक सीधा बनाया धागा आगे करके ये दो का फिर से एक बनाया फिर से धागा आगे करना है हमने ये देखिए जो हमारा पहले फंदा सीधा आ रहा था वो अब उल्टा आएगा ये देखिए बीच वाला जो है वो उल्टा आएगा धागे को पीशे करके दो का एक करना है धागे को आगे करके एक को सीधा बनाना है फिर से धागा आगे करना है ये दो का हमने एक बना लेना ह और फिर से धागा आगे करना है जे हमारा फंदा उल्टा आएगा फिर से धागा आगे करना है इन दो का एक किया और धागे को आगे करके जे फंदा उल्टा ऐसे ही करके आप इसे ही रिपीट करते जाएए दोनों यह वाला डिजाइन जो बना है और यह जो हम फिर से बना रह है इसे दोनों को हम आप रिपीट करते जाहिए तो आपका डिजाइन बहुत ही सुंदर बनेगा और रॉंग साइट जो हमारी है वह बैसे ही डलेगी जैसे हमने पहले डाली है जो जैसा भी जैसा जो स्टिच दिख रहा है वैसा ही बनाना है हमने यह देखिए जिसीदा है एक सीदा आ गया और पांच फिर से उल्टे बनाएंगे हम पांच फिर से उल्टे यह बाला सीदा है हमारा बीच बाला एक सीदा आ गया और पांच फिर से उल्टे बनाएंगे और दागे को पीशे करके एक स्टिच हमारा उल्टा दागे को आगे किया फिर से अपनी तरफ पांच स्टिच हमारे उल्टे जाएंगे दागे को पीशे करना है एक स्टिच हमारा जो यह जो इस वाली साइड से उल्टा है वो इस वाली साइड से रॉंग साइड से हमारा सीधा बनेगा दागे को फिर से आगे करना है और 5 स्टिच हमें 5 स्टिच जो है वो उल्टे बनाने है फिर से दागे को पीशे करना है यह बन स्टिच सीधा बना एक दो और ये देखिए फ्रेंड्स जट जाइन ऐसा बनेगा ये बहुत ही सुन्दर है देखिए ये उल्टी साइड से भी ऐसा दिख रहा है आप अपने मफरल पे डालीजिए कार्डिगन पे जब बच्चों के स्वैटर पे डालीए ये बहुत ही उबर के आता है और बहुत सुन्दर दिखाई देता है आशा करती हूँ कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेर कीजिए मेरी वीडियो को थैंक यू